एवरीबॉडी, आज न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन पर कुछ प्रॉब्लम्स अपन देखेंगे, किस तरह से प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। ठीक है, हमने कंस्ट्रेंट मोशन पर प्रॉब्लम्स की थी जिसमें हमने डिफरेंट ब्लॉक्स के एक्सेलरेशंस क्या होना चाहिए when they are connected with pulleys. तो पिछले सेशन में सारी बातें हुई थी। तो आज हम क्या करेंगे कि पूरी जो प्रॉब्लम सिचुएशन है उसको पूरा सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ठीक है भाई, तो Hrithik Raj good evening, Dharmendra Kumar good evening, doctor Rampal is also here, Avinash good evening everybody. ठीक है भाई, तो आप देखिए न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन में जो बेसिक फंडामेंटल इक्वेशन, जो सबसे इंपॉर्टेंट इक्वेशन है second law, F is equal to M A, इस पर आज प्रॉब्लम हम सॉल्व करेंगे। और हमें थोड़ा सा आइडिया है कि ये जो फोर्स होता है ये बेटा क्या होता है, नेट फोर्स होता है, है ना। और अब ये नेट फोर्स की कहानी को थोड़ा सा समझना, यहाँ पर मैं एक कॉन्सेप्ट यूज़ करूँगा, एक बॉडी डिफाइन करूँगा। हालांकि आगे जब आप पढ़ोगे सेंटर ऑफ मास वाला चैप्टर में जब आप आओगे तो वहाँ पर क्या है, सिस्टम ऑफ पार्टिकल के तहत आता है वो चीज़, है ना। उसमें बहुत सारे पार्टिकल्स को या ब्लॉक्स को या चीज़ों को मिला के आप एक सिस्टम डिफाइन करते हो। यहाँ पर मैं सिस्टम की जगह एक टर्म यूज़ करूँगा जिसका नाम है क्या, बॉडी। इसको मैं समझा देता हूँ कि मैं बॉडी किसे लूँगा। फॉर एग्जांपल मैंने कहा कि अगर ये ब्लॉक है और इसके साथ ये पुली अटैच्ड है, है ना, तो अभी मुझे क्या करना है, मैं एक चीज़ बता दे रहा हूँ, उसको थोड़ा सा ध्यान रखना कि अभी पुली और ब्लॉक आप देखोगे, अगर मान लीजिए कोई सिचुएशन मैंने आपको दे दी यहाँ पर, है ना, और ऐसे करके यहाँ पर एक ब्लॉक हैंग कर दिया, तो अभी क्या चीज़ मैं बताने जा रहा हूँ कि ये अगर ये चलेगा तो ये पूरे को एक बॉडी की तरह, सिंगल बॉडी की तरह लिया जाएगा। ठीक है, कैसे लिया जाएगा, सिंगल बॉडी की तरह हम ट्रीट कर सकते हैं। If these two are moving with same, अगर कोई भी दो चीज़ें जो एक साथ चल रही हैं या एक साथ हमेशा रह रही हैं तो हम उन्हें कैसे लेंगे, सिंगल बॉडी की तरह। इवनिंग तो नहीं है सर, फिर भी रोक नहीं पाया खुद को, <laughs> बहुत ही बढ़िया। Hrithik good evening, Nikhil good evening, ठीक है, जुनैद हेलो। तो बेटा अब देखो कॉन्सेप्ट को समझना, जैसे मैं एक और दूसरा एग्जांपल लेता हूँ। मैंने कहा यार एक ब्लॉक है और इसके साथ एक ब्लॉक और है, तो अगर मान लीजिए यहाँ से आप इसको कुछ धक्का लगाओगे, फोर्स लगाओगे, तो अभी हम क्या करेंगे, ये दोनों ब्लॉक्स को एज ए सिंगल बॉडी ले सकते हैं। कैसे ले सकते हैं, as a single body. और जब हम इन्हें सिंगल बॉडी की तरह लेंगे तो हम क्या अवॉइड कर सकते हैं कि इस ब्लॉक से इस ब्लॉक पर एक नॉर्मल लग रहा होगा, इस ब्लॉक से इस ब्लॉक पर एक नॉर्मल लग रहा होगा। But if we are taking these two blocks as a single body, और वो हम लेंगे कब, ये बात ध्यान रखनी है कि जब वो एक साथ चल रहे होंगे। तो अभी अगर मुझे इसका मास मान लो आपने दे दिया एम वन, इसका मास दे दिया एम टू, तो अब मैं इन दोनों को कैसे ट्रीट करूंगा, एक सिंगल बॉडी की तरह ट्रीट करूंगा। मैं कहूंगा यार ये एक सिंगल बॉडी है, और अगर एक सिंगल बॉडी है तो अब मुझे ये अंदर के इनके बीच के मॉलिक्यूलर इंटरैक्टिव फोर्सेस के बारे में सोचने की आवश्यकता नहीं है। मैं कहूँगा अभी तो ऐसे इसके अंदर एम वन के अंदर भी इनफाइनाइट पार्टिकल्स हैं, न्यूट्रॉन्स हैं, प्रोटॉन्स हैं, इलेक्ट्रॉन्स हैं, उनके बीच में भी फोर्स है। मैंने कहा नहीं नहीं, जब मैं इसको पूरे को एक बॉडी की तरह ट्रीट करूँगा तो मैं इसके अंदर घुसने की आवश्यकता मुझे नहीं रहेगी, और मैं जो भी फोर्स इस पर लग रहा होगा इस पूरी बॉडी पर बाहर से, उसके बेसिस पर इसका एक्सेलरेशन लिख दूंगा, और इक्वेशन मेरी किस तरह की बनेगी, M one plus M two total mass of our body into acceleration. तो यहाँ पर फ़ायदा क्या हो रहा है सिंगल बॉडी मानने से कि जो अंदर के फोर्सेस और भी बहुत सारे हैं जो मैंने यहाँ नहीं दिखा रखे, मैं दिखा भी नहीं सकता क्योंकि आपको पता है कि ये इनफाइनाइट मॉलिक्यूल से बना हुआ ब्लॉक है और इस पर इनफाइनाइट इंटरेक्शन फोर्स लग रहे होंगे। Mohini, Rishabh, very good evening to you all. ठीक है, तो अब देखो ये आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट मैंने बताया कि हम अकॉर्डिंग टू our need अगर दो चीज़ें एक साथ चल रही होंगी तो हम उन्हें एक सिंगल बॉडी की तरह ट्रीट करेंगे। अब ये बात को हम आगे बढ़ाने वाले हैं, और मैं आज जो प्रॉब्लम्स लिया हूँ वो मैंने शुरू की जो प्रॉब्लम्स हैं बिल्कुल एकदम फंडामेंटल पर बेस्ड हैं। उसके बाद कुछ दो चार अच्छी प्रॉब्लम्स भी ली हैं जो अच्छे एडवांस लेवल की प्रॉब्लम है। तो आपको NLM का जो बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ एडवांस लेवल की कुछ चीज़ें भी देखने को मिलेंगी, और मुझे पूरी आशा है। धन्यवाद, ऋषभ बोल रहा है हीरो लग रहा है, ठीक है <laughs> thank you. तो मृदुल भी हैं मौजूद यहाँ पर, ठीक है। तो अब हम चलेंगे, आगे बढ़ेंगे और क्वेश्चंस को देखते हैं कि किस तरह की सिचुएशन पर हमें किस तरह का रिएक्शन करना होगा, कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व करने की अप्रोच लेनी होगी। हाउएवर ये टॉपिक हम लोग क्लास में लेते ही हैं, बट यहाँ पर मैंने इसलिए लिया क्योंकि कई बार बच्चों को कुछ छोटी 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 चीज़ों पर दिक्कत आ जाती है, उन्हें समझ में नहीं आता कि कब क्या हो रहा है। तो मैंने कहा छोटी छोटी चीज़ों पर बात की जाएगी और कुछ अच्छे लेवल के प्रॉब्लम्स भी लेंगे ताकि दोनों तरह के ही बच्चों को फ़ायदा हो। देखिए मैंने एक बहुत सिंपल सा, बहुत बेसिक सा सवाल लिया है कि ये तीन ब्लॉक दिख रहे हैं आपको, थ्री किलोग्राम, फाइव किलोग्राम, फोर किलोग्राम, और यहाँ पर फोर्स कितना लगा रखा है, वन ट्वेंटी न्यूटन का मैंने एक फोर्स लगा रखा है, ठीक है। तो भाइयों की बहनों को गुड इवनिंग। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर मैंने क्या दे रखा है, स्मूथ सिस्टम दे रखा है। ये जो आपका बेस है वो सरफेस है वो कैसा है, एकदम स्मूथ है। यहाँ पर एक बात आप देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, एस वन और एस टू जो यहाँ पर दो रस्सियां हैं इनमें हमसे पूछा गया है टेंशन। तो सबसे पहली बात बहुत आराम से देखिएगा, अभी मैंने कहा यार इस पर फोर्स लग रहा है तो ये ब्लॉक आगे जाएगा। अब ये ब्लॉक अगर आगे जाएगा तो ये जो बीच में रस्सी लगी हुई है ये पाँच किलोग्राम के ऊपर फोर्स किधर को लगाएगी, कुछ इधर को लगाएगी, जिसका नाम मैंने रख दिया टी वन। अब ये रस्सी जो इस ब्लॉक को इधर खींच रही है, यही रस्सी इस ब्लॉक को बेसिकली किधर खींचेगी, टी टू। नोटिस करने वाली बात, बिल्कुल फंडामेंटल बात, कि ये रस्सी हमेशा ब्लॉक से दूर को फोर्स लगाएगी और टी टू नहीं। अगर मैंने एक जगह फोर्स रस्सी में टेंशन टी वन लिया है तो दूसरी जगह भी मैं टेंशन क्या ले लूँगा, टी वन। सिमिलरली ये वाली जो बीच रस्सी आपको एस टू दिख रही है, ये इस वाले ब्लॉक पर ब्लॉक से दूर को फोर्स लगाएगी, जिसको मैंने बोल दिया नाम टेंशन टी टू, और इस वाले ब्लॉक पर फोर्स लगाएगी इस ब्लॉक से दूर को, इस ब्लॉक से दूर को टी टू, इस ब्लॉक से दूर को टी टू, इस ब्लॉक से दूर को टी वन, इस ब्लॉक से दूर को टी वन। ठीक है, यहाँ तक बात एकदम सिंपल सी है और आपके आंसर मुझे पक्का विश्वास है ऋषभ कि एस वन का आंसर आप दे रहे हैं एटी, बट मैं कॉन्सेप्ट ज़रूर बताऊंगा क्योंकि मेरे साथ बहुत सारे ऐसे बच्चे भी होंगे जिनको कॉन्सेप्ट में दिक्कत होगी। तो अब देखिए क्या करना चाहिए अब हमको, है ना। देखना, अब आपको एक बात दिख रही होगी कि अगर यहाँ से कोई खींचेगा और ये रस्सी से जुड़े हुए हैं तो ये पूरे के पूरे को क्या आप एक सिस्टम, एक बॉडी ले सकते हो। मैं यहाँ सिस्टम पर नहीं जा रहा हूँ, मैं कॉन्सेप्ट बॉडी पर जा रहा हूँ। अगर ये तीनों एक साथ चल रहे हैं तो इनको क्या, जय श्री राम नीरज भारद्वाज, ठीक है भाई। तो अभी ये पूरा का पूरा पूरा का पूरा तीनों ब्लॉकों को क्या हम एक सिंगल बॉडी ले सकते हैं? आपने कहा अगर ये साथ चल रहे हैं, हमेशा एक साथ चलेंगे इस सिचुएशन में, डेफिनेटली ले लीजिए। तो फिर आप कहोगे कि अगर मैंने इन तीनों को एक सिंगल बॉडी की तरह लिया है ना, तो अगर सिंगल बॉडी की तरह लिया तो ये तीनों चलेंगे तो साथ साथ यहाँ पर फोर्स लग रहा है 120 न्यूटन का, इसका मास आपको दिया गया था चार, इसका मास है फाइव, इसका मास है थ्री, और ये मैंने कहा भाई मेरी तो ये पूरा का पूरा जो है ना, ये पूरा का पूरा मेरा एक सिंगल सिस्टम बना रहा हूं मैं, तो इसको ये मेरा सिस्टम है। अब अगर ये आपका सिस्टम है तो आप कहोगे यार इस पूरे का एक्सेलरेशन ए होगा कुछ मान लो। अब पूरा सिस्टम पर फोर्स या पूरे बॉडी पर फोर्स लग रहा है 120 न्यूटन, एक्सेलरेशन आपने ले रखा ए, ठीक है रोहित। तो अभी देखिएगा 120, अब जो भी फोर्स लग रहा है सिर्फ अंदर के फोर्सेस को आपको नहीं सोचना। आप इक्वेशन लिखोगे नेट फोर्स पूरी बॉडी पर इतना, और पूरी बॉडी का मास क्या लोगे बेटा, three plus five plus four, total mass ले लिया। ये कॉन्सेप्ट आप केवल कब कब लगाएंगे, जब आपको पता है कि ये जितने भी कंपोनेंट हैं ये सब के सब चल रहे हों एक साथ, तभी आप इन्हें एक बॉडी की तरह ट्रीट करेंगे।
ठीक है विनय, मैं आऊँगा टेलीग्राम पर, आ, आशा करता हूँ जल्दी आपके सारे डाउट्स क्लियर करूँगा वहाँ पर भी आके। यहाँ पर एक्सेलरेशन आपने दिया था ए, तो मैंने कहा यार ये कितना हो गया, 12 हो गया, तो 120 इज इक्वल टू 12 ए के बराबर आ जाएगा। एक्सेलरेशन की वैल्यू बहुत आसानी से आप बता दोगे 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के बराबर। अब ये वाली बात तो क्लियर हो गई, मैंने कहा यार ये तो बहुत अच्छे समझ में आ गया कि ये सारे चलेंगे एक साथ, तो अंदर के फोर्सेस तो देखना नहीं, जो भी फोर्स बाहर लग रहा था उस फोर्स को ले लो और पूरी बॉडी का मास ले लो, एम ए लगा दो, ए निकाल लिया। अब मैंने कहा अच्छा सोचो कि क्या मैं इस 3 किलोग्राम के बारे में सोच सकता हूँ, केवल 3 किलोग्राम के। तो अगर आप 3 किलोग्राम के बारे में केवल सोचोगे तो आप कहोगे इसको कौन चला रहा है, आप कहोगे टी टू चला रहा है भाई जी। टी टू अगर इसको चला रहा है और इसका एक्सेलरेशन अगर 10 है तो टी टू की वैल्यू फोर्स हो गया नेट फोर्स हॉरिजॉन्टल में टी टू, और ये मास कितना है 3 और एक्सेलरेशन कितना है 10, तो टी टू कितना आ गया बहुत आसानी के साथ 30 न्यूटन। अब किसी ने कहा नहीं आप तो टी वन बताएं, तो मैंने कहा अगर आपको टी वन फाइंड करना है तो इस बार आप अपना सिस्टम, अपना जो बॉडी है कुछ इस तरह से डिफाइन करो, ऐसे इतने पार्ट को 3 और चा-, 5 किलोग्राम को एक बॉडी बनाओ। तो अगर आपने 3 किलोग्राम और 5 किलोग्राम को एक सिंगल बॉडी की तरह ट्रीट किया, और जो कि आप कर सकते हो, और आपने कहा यहाँ पर अब जो बाहर से फोर्स लगेगा वो लगेगा T one, this is my body, this is my body now. अब हमने कहा इसका एक्सेलरेशन मुझे ऑलरेडी पता था, वो एक्सेलरेशन आपने कहा था 10 है, तो मैंने कहा अब अंदर के फोर्सेस को नहीं देखना, ये हो गया आपका नेट फोर्स। आप लिखोगे T one is equal to total mass पूरी बॉडी का हो गया 8 किलोग्राम और एक्सेलरेशन आपको पता था 10, so the answer for T one is 80 newton and for T two is 30 newton. Absolutely correct Rishabh. Subrat बहुत ही बढ़िया, ठीक है, सुब्रत का भी answer. Mohini you are also correct, बहुत ही शानदार, एकदम आप लोगों के सारे जवाब एकदम सही आ रहे हैं और मैं आशा करता हूं कि आप इन सारे सवालों के जवाब सही ही देंगे। देखिए इस बार मैंने थोड़ी सी सिचुएशन में बहुत हल्का सा बदलाव किया, डेफिनेटली ये क्वेश्चंस मैंने इजी रखे हैं, कुछ क्वेश्चन शुरू के, उसके बाद कुछ क्वेश्चंस आसान रखे हैं, क्योंकि अगर एकदम से क्वेश्चन टफ कर देंगे तो जो बच्चे जिन्होंने NLM पर बेसिक जिनका कमज़ोर है उन्हें दिक्कत आ सकती है। अब देखिए फिर से ये सिचुएशन आ गई। अभी आपको क्या दिख रहा है कि find tension in S one, S two and S three. इस रस्सी का नाम दिया एस वन, इसका नाम दिया एस टू, इसका नाम दिया एस थ्री। और रस्सियाँ हमारे कोटा शहर में जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं हल्की होती हैं, ठीक है, हाँ बिल्कुल मोहिनी। तो देखिए क्वेश्चन थोड़े इजी भी रहेंगे, थोड़ी देर के बाद थोड़े से टफ भी आएंगे। बहुत ही शानदार एक्सेलरेशन की वैल्यू मुझे ऋषभ ने बता दी है और वो बताई जा रही है 15। लेट मी चेक कि मेरी भी 15 आती है कि नहीं। अब आप देखो कि पहला काम मैं क्या करूंगा, इस पूरे को एक सिंगल सिस्टम बॉडी की तरह सिस्टम नहीं बॉडी की तरह। सिस्टम का कॉन्सेप्ट मैं आपको फिर कभी किसी दिन बात करूंगा आपसे। खुश रहो अमृतांशु। तो अभी ध्यान से देखना, अभी मैंने कहा यार फोर्स लग रहा है ऊपर, अब मेरा एक सिंगल बॉडी बन गई, मैंने कहा यार मेरे को कोई मतलब नहीं, मेरी तो सिंगल बॉडी बन गई, चलेंगे तो सब साथ। हालांकि अगर मैं यहाँ बात करता तो ये रस्सी इस चार किलोग्राम के ब्लॉक पर फोर्स लगाती नीचे की तरफ, जिसको मैं टी टू कहता, ये रस्सी तीन किलोग्राम ऑब्जेक्ट से दूर को, ऑब्जेक्ट से दूर को, तो यहाँ भी टी टू लग रहा होता है ना। अब तीन और चार पाँच तीन, दो ब्लॉक है तीन तीन के, तो इस वाले तीन किलोग्राम पर जब फोर्स दिखाओगे तो आपको ध्यान रखना है कि टेंशन फोर्स ऑब्जेक्ट से दूर को लगेगा। किधर को लगेगा? ऑब्जेक्ट से दूर को खींचता है ये रस्सी, तीन वाले को नीचे खींचेगी, धक्का नहीं मार सकती। ये वाली रस्सी इस नीचे वाले को धक्का नहीं मार सकती। This is a pulling force. तो पुलिंग फोर्स है तो आप कहोगे यार ठीक है कोई बात नहीं, समझ रहे हैं बात को। तो यहाँ पर आप टेंशन दिखाओगे टी थ्री और यहाँ पर भी टेंशन आप दिखाओगे ऊपर की तरफ टी थ्री, क्योंकि रस्सी इसको ऊपर खींचेगी और इसको नीचे, इसको ऐसे ऊपर धक्का नहीं मार सकती फिलहाल। अब ये तो डेढ़ सौ न्यूटन इस रस्सी पर ही लगा हुआ है, तो मैंने कहा भाई एक बात तो कंफर्म हो गई कि टी एस वन की वैल्यू तो दो सौ परसेंट डेढ़ सौ है, जितना फोर्स लग रहा है मासलेस रस्सी पर उतना वो टेंशन के बराबर होता है मासलेस रस्सी पर। हेलो हेलो हेलो, एकदम सारे आंसर आ गए आप लोगों के, बहुत ही अच्छी बात है। आ, Mridul forty nine and one two two sixty I think है ना, हाँ। तो अब मैं लेकिन इसको बहुत ही प्यार से बताऊंगा, <laughs> प्लीज़ डोंट माइंड। तो मैंने कहा देखो यहाँ पर फोर्स लग रहा है वन फिफ्टी न्यूटन और ये सिंगल बॉडी की तरह अगर मैं इसको ट्रीट करूंगा तो मैं यहाँ लिखूंगा हम four plus three plus three, तो इसका टोटल वेट जो मैं नीचे दिखाऊंगा तीन और तीन छः चार दस, तो मैं दिखाऊंगा टेन जी, मतलब ये हुआ हंड्रेड, ये है वन फिफ्टी। मैंने कहा यार पूरी बॉडी मेरी ऊपर जाएगी किसी ना किसी एक्सेलरेशन से, ठीक है भाई। तो पहला टेंशन डेढ़ सौ न्यूटन, एब्सोल्युटली करेक्ट। तो अभी फिर से देखिएगा, अभी मेरे को क्या दिख रहा है, ऊपर लग रहा है डेढ़ सौ, नीचे लग रहा है सौ। अब बच्चे, कई बच्चे से गलती होती है, मैं ये नहीं कह रहा कि सबसे होती है, डेफिनेटली देयर आर स्टूडेंट जिसको जो इसको ओरल कर देंगे, बट फिर भी ये फोर्स लग रहा है ऊपर, ये फोर्स लग रहा है नीचे, एक्सेलरेशन किधर को है, ऊपर को है। याद रखिएगा अगर आपसे गलती होती है तो एक्सेलरेशन की दिशा को हम सामान्यतः पॉजिटिव लेते हैं। क्या कर लेंगे, पॉजिटिव ले लेंगे। अब इसमें कितने फोर्स हैं, नंबर ऑफ फोर्सेज जो यहाँ पर एक्ट हो रहे हैं, नंबर ऑफ फोर्सेज नोटिस करिएगा, कॉन्सेप्ट आप देखिएगा और बात को समझिएगा। एक बार अगर आपको फंडामेंटल बातें आ गई तो जैसे लोग ओरल यहाँ पर आंसर दे रहे हैं बाकी लोग भी वैसे ही ओरल आंसर दे पाएंगे, बस उनको बातें क्लियर होनी चाहिए। तो आप जैसे देख पा रहे होंगे कि बहुत सारे लोग लगातार धड़ाधड़ आंसर दे रहे हैं, मुझसे भी तेज, बिल्कुल सही। सुब्रत, शीरीन, शीरीन हेलो, है ना, ऋषभ, ये सब लोग बहुत तेजी तेजी से आंसर दे रहे हैं और मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि they are having actual concept here. तो नोटिस करिएगा एक्सेलरेशन की दिशा को मैं लूंगा पॉजिटिव, यहाँ पर फोर्स कितने लग रहे हैं तो आपको याद रखना है ओनली टू फोर्सेस, कितने, केवल और केवल दो फोर्सेस लग रहे हैं। और एक और चीज है यहाँ पर जिसको आप कहते हो M A, M A is not a force, M A is not a force, है ना, ये फोर्स नहीं है। तो ये कौन है? दिस इज इक्वल टू, जैसा कि न्यूटन ने कहा था, किसके बराबर होगा? एफ नेट के बराबर होगा। तो हमने कहा अच्छा ये न्यूटन बता गए थे, बात हो गई खत्म। हमने कहा भाई साहब एक्सेलरेशन की दिशा में फोर्स कितना है? आपने कहा ये 150, इसको मैं लिखूंगा 150 प्लस में, ये 100 न्यूटन मेरा नीचे की तरफ है, एक्सेलरेशन के अपोजिट है, इसको मैं लिखूंगा माइनस हंड्रेड इज इक्वल टू मुझे क्या करना है, एम ए करना है। अब मास मेरी बॉडी का कितना है, तीन छः और चार दस, तो मैंने कहा ये हो गया टेन इंटू ये एक्सेलरेशन हो गया था ए। तो अब मुझे दिख गया होगा कि यहाँ पर 50 इज इक्वल टू मुझे को टेन ए मिल गया, तो ए की वैल्यू मैं क्या बताने वाला हूँ, 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। बहुत ही सीधी सीधी सी बात है, कोई संदेह की आवश्यकता ही नहीं थी। द गेम इज कि अभी टी वन आ गया था लेकिन टी टू और टी थ्री पूछा गया था भाइयों। तो मैंने कहा आप देखो अगर टी थ्री की बात करोगे, किसकी बात करेंगे, टी थ्री की, बहुत ध्यान से देखना। तो अब हम अपनी बॉडी ले रहे हैं केवल किसको, इस थ्री किलोग्राम को। तो जैसे ही थ्री किलोग्राम को आप बॉडी बनाओगे, आप कहोगे इसका वेट थ्री जी लगेगा, ऊपर की तरफ एक फोर्स लग रहा था टी थ्री और इसका acceleration I have already found, और वो कितना है, फाइव मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, है ना। अब इस ब्लॉक पर हम आ चुके हैं, ठीक है भाई, ठीक है, एक्सेलरेशन की वैल्यू फाइव, एब्सोल्युटली करेक्ट। तो अभी आप देख रहे हो कि अब इस पर भी देखो, वो एक फोर्स ऊपर, एक फोर्स नीचे, एक्सेलरेशन ऊपर, एकदम क्लियर बात है। अब फिर से देखो, जल्दीबाजी में नहीं करना अपने को, अपने को बिल्कुल फंडामेंटल पर करना। पर पता है कि अपन के सामने कोई सवाल आ जाए, एडवांस का हो, नीट का हो, जेई का हो, मेंस का हो, किसी का भी हो, अगर कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो मेरी गारंटी है, अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपसे सवाल छूटना ही नहीं है। तो मैंने कहा एक्सेलरेशन की दिशा को हम लेंगे पॉजिटिव, तो अब टी थ्री एक्सेलरेशन की दिशा में दो force, T three three G, ये force M A is not a force, M A is not a force, M A is equal to F net, M A को फोर्स बनाने की गलती ना करना। तो अब हमने कहा चलो कोई बात नहीं, हम समझ गए बात को। तो अभी एक फोर्स हो गया टी थ्री जो कि प्लस में है, थ्री जी मेरा जो है एक्सेलरेशन का अपोजिट है तो माइनस थ्री जी लिखा, is equal to M A लिखा जाएगा। इसका मास थ्री था, इसका एक्सेलरेशन पाँच है, तो एम की वैल्यू थ्री, ए की वैल्यू फाइव। तो मैंने कहा यार ये तो हो गया थर्टी और ये हो गया पंद्रह, तो टी थ्री की वैल्यू फोर्टी फाइव न्यूटन आई। और मेरे को पक्का विश्वास है कि बहुत सारे लोगों ने बहुत पहले मुझसे ये आंसर दे दिया था, है ना भाई, ठीक है। तो टी थ्री की वैल्यू फोर्टी फाइव आ गई। अब बचा कौन, टी टू। मैंने कहा टी टू का मैं क्या करूं, अब टी टू यहां लग रहा है, यहां भी लग रहा है, या तो मैं इसकी एफ बी डी बनाऊं या मैं इन दोनों को एक कलेक्टिव बॉडी मान लूं, जो मन करे यार। मैंने कहा चार वाले को उठाते हैं, उठाया जाए चार वाले को। मैंने कहा चार वाले ब्लॉक को अगर आप उठाओगे तो यहाँ फोर्स लग रहा था 150 न्यूटन। क्लियर है ना ये बात एकदम? ये देख रहा देखो 150 न्यूटन। यहाँ पर नीचे की तरफ एक फोर्स लग रहा था कितना बेटा, टी टू, इसको भी उठा लिया। इसका वेट कितना है, एम जी, माता जी का प्यार तो लगेगा ही ना लगेगा, चार जी है ना, माता जी का प्यार जिसको आप एम जी के नाम से पुकारते हो। और ये भी किस एक्सेलरेशन चल रहा है, जिस एक्सेलरेशन से बॉडी चल रही थी वो ए था और ए की वैल्यू थी फाइव। तो आपको यार इसका एक्सेलरेशन आ गया फाइव मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। फिर वही एक क्वेश्चन बनाने का गेम, आप कहोगे देखिए बहुत सिंपल सी बात है, एक्सेलरेशन की दिशा को पॉजिटिव मानो, एक्सेलरेशन की दिशा को क्या मानो, पॉजिटिव मान लिया जाए, माना जाता है, है ना। F is equal to F net is equal to M A लिखने में एक्सेलरेशन की दिशा को हम मानते हैं पॉजिटिव। अब हमने कहा चलो देखो ऊपर की तरफ फोर्स कितना 150, जो कि प्लस में लिखा जाएगा क्योंकि इसको पॉजिटिव माना है। यहाँ पर एक टी टू शायद था, बिल्कुल सही। तो अभी नीचे की तरफ फोर्स ये माइनस में लिखा जाएगा फोर जी, टी टू ये भी माइनस में लिखा जाएगा भाई जी, और इज इक्वल टू ये नेट फोर्स हो गया। अब net force is equal to mass इसका कितना दिया गया था आपको फोर किलोग्राम, आपने M A is equal to आप लगाओगे फोर इंटू फाइव और आपके पास आ गया one fifty minus forty minus T two is equal to twenty. तो ये कितना बच गया आपके पास एक सौ दस माइनस बीस is equal to T two. तो टी टू की वैल्यू क्या नब्बे आ रही है? एब्सोल्युटली करेक्ट ऋषभ, ठीक है। तो 90 आपका ये वाला आंसर आ गया 90 न्यूटन। तो आपको ये क्वेश्चन दिखाई दिया जिसमें आपको पहले हॉरिजॉन्टल में केस कराया गया जिसमें mg का रोल आपको पता था कि बिल्कुल नहीं था। इस बार ये जो केस कराया गया इसमें आपको देख रहे हैं कि mg के साथ चीज़ों को लिया गया, तो ये दूसरा केस था। अब हम एक और क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे। इस बार मैं आ चुका हूं वेज पर, ठीक है। आपसे ही तो पढ़े हैं सर, पहचान है, और हम तुमको पहचान लिए, हम पहचान रहे हैं, तुम चिंता मत करो बिल्कुल भी, ठीक है ऋषभ। मैं पहचान रहा हूँ, मैं यहाँ पर काफ़ी लोगों को पहचान रहा हूँ और वो सारे लोग काफ़ी होशियार हैं। सर मैंने पहले बोला था मृदुल, बिल्कुल सही मृदुल। मैं एक्चुअली क्वेश्चन भी करने में समझाने में थोड़ा सा व्यस्त हो रहा हूँ, तो मैं आंसर आप लोगों के इतना नहीं देख पा रहा हूँ। T two is equal to ninety, absolutely correct Shireen. Now we are having a new question here, find the time taken by the block mass M. देखिए यहाँ पर क्या है कि ये वेज तो दिख ही रहा होगा, इसमें एक ग्रूव बना रखा है। जैसे आपको अगर कहा जाए कि एक ऐसे करके वेज है और इस वेज को क्या करा जाए, ऐसे वेज रखा जाए और इसमें क्या करो, ऐसे गड्ढा खोद दो, थोड़ा नाली टाइप की बना दो, है ना। और एक और बात है कि उस नाली में आपने क्या रखा हुआ है, एक ब्लॉक रख दिया गया है जिसका मास m है और ये ग्रूव पर यहाँ पर ब्लॉक रखा गया है। ये एंगल ऑफ वेज आपको देखा रखा है थर्टी डिग्री और ये जो ग्रूव है वो बेस लाइन से थर्टी डिग्री के एंगल पर है। और यहाँ से ब्लॉक को भाई वो छोड़ा जाएगा, क्या किया जाएगा, रिलीज किया जाएगा। और सवाल ये है कि भाई जब इसको छोड़ा जाएगा तो ये पाँच मीटर नीचे कितनी देर में जाने वाला है, ठीक है। मोहिनी गुप्ता, नहीं पहचान रहे होंगे, तुमको नहीं पहचान रहा हूँ मोहिनी, अब वो मैं शक्ल वगैरह देखता तो पहचान लेता शायद, अब फिलहाल तो नहीं पहचाना, आई एम सॉरी। ठीक है, तो time taken by the block of mass m to displaced by 5 metre after release, no friction between groove and block. अब मैं क्या करूं? ठीक है, तो अब जरा सोचने का समय आ गया है, अब खतरा बढ़ चुका है और अब आपको दिख रहा है कि मामला टुकड़ों के टुकड़ों पर जा रहा है, है ना। तो अब सवाल टुकड़ों से टुकड़ों पर जाएगा। तो अब मैं क्या करूं यार, मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा है, क्या करूं। तो देखना आप थोड़ा समझेंगे इसको, मैं आपके आंसर का भी धीरे धीरे हल्का हल्का इंतजार कर रहा हूं, है ना। तो मैंने कहा अच्छा, अगर सिचुएशन ऐसी होती भाई कि अगर किसी इंक्लाइन पर कोई ऐसे ब्लॉक रखा होता और फ्रिक्शन ना होता, तो मुझे 200% पता है कि सबको पता है कि एम जी साइन थीटा यहाँ फोर्स लग रहा होता, नॉर्मल से एक फोर्स बैलेंस हो जाता जिसकी value M G cos theta के बराबर होती, अगर ये एंगल थीटा है तो। और मुझे आशा है कि ये बात बहुत ही बढ़िया मोहिनी, आई होप कि आपको इससे लाभ होगा, है ना। तो अभी यहाँ पर एक फोर्स लग रहा है M G sine theta, normal will balance by M G cos theta. अगर ये सिचुएशन होती तो इसका एक्सेलरेशन मुझे मिल जाता, और वो मुझे पता है फोर्स अपॉन मास से आएगा, फोर्स इतना लग रहा है, इसको मास से डिवाइड करते ही एक्सेलरेशन आप बता देते जी साइन थीटा। लेकिन जी यहाँ सिचुएशन तो ऐसी है ही नहीं, यहाँ तो पता नहीं क्या हो रहा है, है ना। यहाँ तो सिचुएशन ऐसी नहीं है, ये ब्लॉक यहाँ नहीं छोड़ के ऐसे नहीं जा रहा है, कैसे जा रहा है? अगर ये ऐसे सीधा छोड़ दिया होता तो इसका एक्सेलरेशन 100% जी साइन थीटा होता, है ना भाई, 100% जी साइन थीटा होता। लेकिन आपने इसको मजबूर कर दिया क्या करने के लिए कि भैया तुम्हें थोड़ा तिरछे होके जाना है अब, क्योंकि यहां पर बना दिया गया अंदर खोद के नाली बना दी गई है, अब वो बेचारा नाली में फिसलने के लिए मजबूर है। तो अब वो कितने कितने एक्सेलरेशन से चलेगा, रिलीज किया है तो इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो पता है मुझे, अब एक्सेलरेशन में क्या लूं? तो बहुत ध्यान से देखना, बहुत सिंपल सा सवाल है। अभी अगर ये ग्रेटेस्ट स्लोप पर फिसल रहा होता, मतलब 30 डिग्री के पैरेलल, ये वाले इस लाइन के पैरेलल चल रहा होता ग्रेटेस्ट स्लोप पर, तो इसका एक्सेलरेशन निश्चित रूप से जी साइन 30 होता, होता ना। लेकिन आपको पता है कि नहीं नहीं नहीं, ये ऐसे तो ठीक है, लेकिन ये ऐसे में तो जी साइन 30 होता, लेकिन ये तो ऐसे फिसलेगा ना इधर को, तो फिर मैं क्या करूं? तो यहां पर जो फोर्स आता एम जी साइन 30, अब अगर मुझे ये वाला एंगल मिल जाए ना तो बस मेरा काम बन जाए। द प्रॉब्लम इसकी मुझे ये वाला एंगल ही नहीं पता है भाई साहब।
तो अगर आप थोड़ा देख पा रहे होंगे कहानी थ्री डी में जा रही है भाई जी, तो ये एंगल 90 होगा, समझ रहे हो? ये ऐसे देखिएगा कैसे कि ये वेज है ऐसे, है ना। तो अभी अगर ऐसे जाएंगे सीधे एक लाइन पर, कोई दूसरा पेन वैन है, लाल पीला नीला, अक्षय, ये हाँ दिख रहा है, दिख रहा है, मुझे भी दिख रहा है कि दिख रहा है। तो अभी क्या होगा कि अगर मैं ऐसे करके इसको चलाता तो यहाँ पर मेरी उंगली से 90 डिग्री एंगल बनता है ना, 90 डिग्री एंगल बनता। अब लेकिन ये चलेगा कुछ ऐसे, यहाँ पर एक चौक पड़ी है क्या अक्षय, अक्षय चौक चौक चौक, ठीक है कोई नहीं, चलो तुम जब तक चौक की जुगाड़ करो मैं जब तक वैसे ही समझाता हूँ। तो अभी ये इस पर ऐसे फिसलता तो इसका एक्सेलरेशन कितना होता, जी साइन थीटा के बराबर, ठीक है। हाँ यार ऋषभ, यही बस इंपॉर्टेंट बात थी, लेकिन पहले एंगल ढूंढेंगे। तो ये लाइन से इसका एंगल, मतलब ये वाला एंगल जो मैंने 90 दिखाया है, ये डायग्राम थ्री डी में है ना, तो वो आपको अच्छे से दिख नहीं पा रहा होगा। हाँ बहुत तो येलो वेलो कोई भी दे दो, बाहर निकाल के दो। हाँ तो अब देखना जैसे ये वेज है और इसका एंगल अभी आपको दे रखा है 30 डिग्री, यहाँ से हॉरिजॉन्टल से 30 डिग्री। अब अगर मैंने कहा भाई इसको अगर आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे, ठीक है, तो क्या होगा कि अगर ये इस लाइन पर चलता, इस लाइन पर चलता तो इसका एक्सिलरेशन कितना आता, जी साइन थीटा 30। लेकिन इसको चलना कैसे, ऐसे चलना कैसे, चलने पर आपने कैसे मजबूर किया, ऐसे करके मजबूर किया। अब हमने कहा यार ये बेस लाइन थी, दिख रही सबको बेस लाइन, ये एंगल आपको दिख रहा होगा 90 डिग्री, ये दिख रहा है देखो 90 डिग्री। अब हमने कहा ये वाला एंगल, लेकिन ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये हमको दे रखा है 30 डिग्री, देखा, तो ये एंगल कितना बचा 60 डिग्री, दिख गया। तो अभी अगर आपको दिख गया हो, अरे क्या बात है, 60 डिग्री, शाबाश। तो ये एंगल अगर आपका 90 है और ये 30 है तो ये कितना हो गया बेटे 60 डिग्री। तो हमने कहा सवाल खत्म करने जा रहा हूं मैं। mg का इधर वाला जो कंपोनेंट अब मेरे पास आने वाला है वो mg नहीं है, वो mg sin 30 था, और उसका मेरे पास जो कंपोनेंट आएगा वो mg sin 30 का कंपोनेंट cos 60 आ जाएगा। Is it correct? बहुत ही बढ़िया। तो अब मैंने कहा अगर फोर्स पता लग गया भाई साहब इस दिशा में, तो एक्सेलरेशन क्या लिखेंगे अब आप? तो आप कहेंगे बहुत आसान सी बात है यार, एक्सेलरेशन लिखने के लिए जो फोर्स है उसको मास से डिवाइड कर दो। मैंने कहा कर दो भाई, तो आपने लिखा एम जी साइन 30 इसका कॉस कंपोनेंट आया कॉस 60 डिवाइडेड बाय एम, तो ये यम यम और जी की जगह जी और sine 30 is one by two, cos 60 is again one by two, so the acceleration is nothing but g by four. मेरी बात मेरे ख्याल से शायद आपको क्लियर हो गई होगी ऋषभ, ठीक है। जी साइन थीटा का भी कंपोनेंट आपको करना है, बहुत ही बढ़िया बात। तो एक्सेलरेशन कितना आ गया, जी बाई फोर, और वो डिस्प्लेसमेंट की दिशा में आया पांच मीटर। तो मैंने कहा देखो भाई अब सवाल को हम करने जा रहे हैं खत्म, u की वैल्यू हमने लिखी जीरो क्योंकि रिलीज किया था, डिस्प्लेसमेंट मैंने कहा जिस भी दिशा में है इस दिशा को पॉजिटिव लेते हुए डिस्प्लेसमेंट लिखा गया पांच मीटर, एक्सेलरेशन लिखा गया जी बाई फोर। पूछा क्या गया था, समय। मैंने कहा ये चार चीजों की एक इक्वेशन बनेगी और वो इक्वेशन कौन सी इक्वेशन होगी तो सारे लोगों को पता है, बहुत ही बढ़िया। तो आप लिखोगे S is equal to U T जो कि जीरो है प्लस हाफ ए, ए की जगह g by four into T square, S की वैल्यू आपको दी गई थी फाइव और ये आ गया वन बाई एट, जी की जगह टेन इंटू टी स्क्वायर। तो भाई साहब आपको, मुझे पूरा विश्वास है कि आपको टी की वैल्यू दो सेकंड दिख रही होगी, ठीक है, हाफ, हाँ तो टी की वैल्यू दो, अरे मेरे से पहले फिर से आंसर आ गया सौरभ का और एंगल भी आ गया था, सुब्रत, ऋषभ, वेरी नाइस, ठीक है। तो टी की वैल्यू दो सेकंड आ गई। आपको यहाँ पर क्या नोटिस करना पड़ गया कि भाई साहब यहाँ पर सिचुएशन ग्रेटेस्ट स्लोप कहते हैं इसको, इस पर ना हो के मोशन ग्रेटेस्ट स्लोप से कुछ एंगल पर है और वो एंगल भी एग्जैक्टली ना दे के ये थर्टी डिग्री दे दिया गया था ताकि यहाँ भी कोई गलती करे तो वो गलती बाय द वे आपने नहीं की, ठीक। तो अब हम सिचुएशन को फिर से बदल रहे हैं, इस बार दूसरी तरह की सिचुएशन लेंगे। और ये देखिए थोड़ा सा इक्विलिब्रियम का केस है कि इस ब्लॉक का मास आपको दिया गया है पॉइंट एट किलोग्राम, तो यहाँ पर इसका एक वेट आ रहा होगा एट पॉइंट एट जी, मतलब एट न्यूटन। यहाँ लगा है कोई फोर्स, ये रस्सी है जिसकी लेंथ आपको कितनी दी गई है पाँच मीटर, दीवार से इसकी दूरी कितनी है तीन मीटर। हमसे कहा जा रहा है कि भाई टेंशन बताओ, है कि नहीं। हमसे क्या जा, कहा जा रहा है, हमसे कहा जा रहा है कि यार आप तो ये टेंशन इस रस्सी में बता दो और ये फोर्स बता दो। हमने कहा यार बता तो दें लेकिन बहुत समस्या आ रही है भाई, तो अब कैसे बताएंगे, अब हम ये सोच नहीं पा रहे हैं। मैंने कहा अच्छा मैं अगर सोचूं, मान लो कि ये रस्सी है तो ये वाली रस्सी इस ब्लॉक पर अगर कोई फोर्स लगाएगी, ये एम जी आपको ये दिख गया होगा, आई हो एम जी है ना, एम की वैल्यू पॉइंट एट, जी की वैल्यू दस, तो ये फोर्स कितना हो गया था कितना हो गया था? सादिक रजा भी आंसर दिए, सारे लोग आंसर दिए, ठीक है। मेरे को यहाँ पर टेंशन, मैंने कहा भाई जी टी ले लेते हैं, कितना ले लेते हैं टी, और टी मैंने ऐसे ही लगाया क्योंकि रस्सी हमेशा ब्लॉक को उससे दूर की ओर खींचती है। और अगर सिस्टम, लेकिन अब बड़ी समस्या है कि एंगल मुझे नहीं पता है, कौन मुझे एंगल की वैल्यू बता पाएगा, कहाँ से लाऊं मैं एंगल। अगर मुझे एंगल पता होते तो मेरा काम बन गया होता। मैं कहता भाई एक फोर्स इधर लग रहा है एफ, एक फोर्स यहाँ पर लग रहा है एट न्यूटन, एक रस्सी में टेंशन इधर है टी, लेकिन भाई जी एंगल तो दिया नहीं, अब मैं क्या करूं। तो सौरभ बता, शुभ्रत शुभम प्रधान, क्या बात है, हाँ जी। तो एंगल किसी को दिख गया है, और एंगल उन्हें कैसे देखा, क्योंकि ये साइड लेंथ दी गई है तीन और रस्सी की लेंथ दी गई है फाइव, तो ये एंगल भाई जी होना चाहिए फिफ्टी थ्री, इतना तो पता है ना। और ये भी शायद पता ही होगा कि साइन फिफ्टी थ्री की वैल्यू फोर अपॉन फाइव होती है और साइन थर्टी सेवन की वैल्यू थ्री अपॉन फाइव के लगभग बराबर होती है, ठीक है। तो मैंने कहा फिर तो काम बन ही गया अपना, फिर तो टी की वैल्यू भी बता देंगे और एफ की वैल्यू भी बता देंगे, बहुत ही बढ़िया। तो मैंने कहा यार अब क्या करें, अब मैंने कहा यार यहाँ पर एक एंगल मिल चुका है फिफ्टी थ्री, अब मैं क्या करूं। अब देखो क्या है कि आसान सवालों से बड़े कॉन्सेप्ट बनाए जाते हैं, आसान सवालों से बड़े। Six newton answer absolutely correct, that is check. लेकिन मैं कॉन्सेप्ट एक और बताऊंगा कि आपको ध्यान रखना होता है कि जब आप इस, अब इसमें आपको फट से आ रहा होगा कंपोनेंट करो आंसर पाओ, है ना, तो कंपोनेंट निश्चित रूप से करेंगे, लेकिन कंपोनेंट करने से पहले की एक कहानी है, क्योंकि कई बार आपको पता होगा कि आप कंपोनेंट करते हो और उलझ जाते हो और आंसर गलत भी हो जाते हैं। और आप कंपोनेंट करने से पहले क्या नहीं करते, दो लाइनें खींचनी होती हैं। कितनी लाइनें खींचनी होती हैं? दो लाइनें खींचनी होती हैं और दोनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर होनी चाहिए, तब कंपोनेंट करेंगे। तो पहले मैंने एक लाइन खींच ली ऐसे, ये लाइन चुनने की आपको आज़ादी है, आप कोशिश करते हो कि लाइनें ऐसी खींची जाएं, अगर इक्विलिब्रियम है तो कि मोस्ट, अगर इक्विलिब्रियम की सिचुएशन है, फोर्स बैलेंस हो रहे हैं, तो एक लाइन आपने ऐसे खींची, एक लाइन आपने उसके परपेंडिकुलर ऐसे खींची, द ये जो लाइन है आप खींच रहे हो, आप कोशिश करते हो कि इसमें मैक्सिमम फोर्सेस लाइन पर आ जाए, ज़्यादातर फोर्सेस लाइन पर आ जाए। जो लाइन पर है, जो लाइन पर है उसे ना छेड़ना, जो लाइन पर है उसे ना छेड़ना, और जो लाइन पर ना हो ऋषभ उसे ना छोड़ना, है ना। तो ये लाइन पर है, इसे नहीं छेड़ेंगे, इसे नहीं छेड़ेंगे, लेकिन इसको हम नहीं छोड़ेंगे, इसके हम कंपोनेंट कर देंगे। तो इसका एक कंपोनेंट टी कॉस 53 आएगा, इसका एक कंपोनेंट इधर टी साइन 53 आएगा, इसमें कोई शक की बात नहीं है। लेकिन लाइनें खींचने की आदत डाल लेना। अभी आपको लग रहा होगा कि ऐसे ये भी तो हम पहले तो वैसे ही कर लेते, निश्चित रूप से कर लेते, लेकिन सिचुएशन बदलेगी तो आपको मेरी याद ज़रूर आएगी। हालांकि मेरे पास इतना अभी समय नहीं है कि अभी याद दिलाऊं, लेकिन फिर भी टी साइन 53 किससे बैलेंस होगा, 8 न्यूटन से, और साइन 53 की वैल्यू मुझे दिख रही है फोर बाई फाइव है, है ना, तो इसको मैं रखूँगा फोर बाई फाइव, तो मेरे को पता चल गया यार ये 8 है, तो ये 10 न्यूटन आपका आ गया। टेंशन तो भाई आ गई। क्या मैंने सही वैल्यू फाइंड की है? क्या सभी ने टेंशन 10 न्यूटन फाइंड की? हाँ, तो टेंशन तो 10, अब एफ की वैल्यू और रह गई यार, ये तो बड़ी समस्या है भाई साहब। तो एफ की वैल्यू किससे बैलेंस होगी? टी कॉस 53 किसको बैलेंस करेगा? आप कहोगे एफ को बैलेंस करेगा। मैंने कहा तो आ जाओ फिर, टी कॉस 53 किसको बैलेंस कर रहा है बच्चों? तो ये बैलेंस कर रहा है एफ को, और टी हमें पता है, और टी हमें पता है। अब कॉस 53 हमें पता ही नहीं, ये फिर फंस गए हम। तो याद रखिएगा कि ये जो साइन 37 होता है इसकी वैल्यू कॉस 53 के बराबर होती है, और इसकी वैल्यू साइन थर्टी से, अयो रामा, कॉस 37 के बराबर होती है। ठीक है, तो कॉस 53 की वैल्यू थ्री बाई फाइव आप यूज करोगे और फिर आप मुझे एफ की वैल्यू बता दोगे कितनी आ गई, 6 न्यूटन। और मेरे ख्याल से सभी लोगों का आंसर 6 न्यूटन आया ही था। ठीक है, तो फिर से सिचुएशन बदलेगी और फिर से नया सवाल आएगा, और इस बार मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग मेरे से पहले सवाल का आंसर मुझे बताएंगे, है ना, मेरे बाद नहीं, मेरे से पहले बताएंगे। ठीक, फोर्स बिल्कुल 6 न्यूटन एकदम सही, ऋतिक और ऋषभ, ठीक है। तो अब अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ चलते हैं, और ये सिचुएशन है, इक्विलिब्रियम है, ब्लॉक का मास आपको दिया गया है 9 किलोग्राम, दोनों रस्सियों में टेंशन बतानी है, बिल्कुल वैसा ही सवाल है। ये खास बच्चों आपके लिए ही लाया गया है कि एक कॉन्सेप्ट के बाद इस कॉन्सेप्ट को आप जल्दी से करके मुझे बताएं। 15 सेकंड का आप जानते हैं magnetic brains and Rishabh and all कि जल्दी से आंसर। अब मुझे इस रस्सी का टेंशन मैंने टी वन लिया, इसका टी टू लिया, आपको टी वन टी टू की वैल्यू 15 सेकंड में बतानी होती है। आप लोग 15 सेकंड 4-5 बार ले लेते हो, जल्दी जल्दी।
साइन 53, किसी भी साइन थीटा की वैल्यू, अ, एक से ज़्यादा मत लो। साइन 53 की वैल्यू फोर बाई फाइव, मैंने गलत लिख दी क्या? साइन 53 की वैल्यू फोर बाई फाइव सही लिखिए। साइन थीटा की वैल्यू मोर देन वन कभी भी नहीं आएगी, ठीक है। साइन 37 की वैल्यू थ्री बाई फाइव, कॉस 37 की वैल्यू फोर बाई फाइव। अगर आपसे कभी आपसे कोई, मैंने गलत नहीं लिखा है सुब्रत, देखो ना ये तो लिखा है मैंने, कॉस 53 थ्री बाई फाइव, ये साइन 53 फोर बाई फाइव और साइन 37। इस ट्रायंगल से भी याद रख लो, अगर ये ट्रायंगल है ना तो ये जैसे छोटी साइड है इसको 3 ले लो, इसको 4 ले लो, इसको 5 ले लो, ये वाला एंगल छोटा वाला एंगल है इसको 37 ले लो, इसको 53 ले लो, तो आप सारी बातें निकाल सकते हो, ठीक है। तो आपका समय अभी यहाँ पर निकल चुका है। ये वाले सवाल पर हम आ गए थे। टी वन की वैल्यू 150, एक आंसर मेरे पास आ गया है। अब मुझे दूसरे आंसर का इंतज़ार है। तो टी वन की वैल्यू आ चुकी है 150। लेट मी चेक कि ये आंसर सही है या गलत। जल्दी जल्दी आंसर देना होगा। मैं अब सवाल की ओर बढ़ रहा हूँ और अब शुरू करूँगा और मैं आशा करता हूँ कि आप मुझसे पहले आंसर देंगे। तो मैंने कहा देखो इस ब्लॉक पर एक फोर्स लगेगा टी वन इधर की तरफ, एक फोर्स लगेगा इधर टी टू, और इसका मास 9 दिया था तो एक वेट आएगा नाइन जी। अब आपको दिख रहा होगा कि ये एंगल आपके सामने कितना है बच्चों, 37 डिग्री, और इक्विलिब्रियम है तो आपको दो लाइनें खींच के सिर्फ कंपोनेंट करने हैं। टी वन की वैल्यू 90, टी टू की वैल्यू 150। तो आंसर जल्दी जल्दी दो लोगों का आंसर आ चुका है। मैं फिर से वही करूंगा, पहले दो लाइनें खींचूंगा और उसके बाद कंपोनेंट करूंगा। बहुत सारी जगह पर ये स्वाभाविक होगा, लेकिन कुछ जगह पर दिक्कत आ सकती है। तो अब देखो ये टी टू लाइन पर है, ये नाइन जी लाइन पर है, इसको ना छेड़ना, इसको ना छेड़ना, ये हमारी लाइन पर नहीं है, इसको ना छोड़ना। तो ये आ जाएगा T one cos thirty seven, angle की तरफ का कंपोनेंट कॉस में और दूसरी तरफ का कंपोनेंट साइन में आता है, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे, ये नाइन जी किससे बैलेंस होगा, इस टी वन साइन थर्टी सेवन से। तो मैंने कहा सीधे सीधे क्वेश्चन लिखी जाए और सॉल्व किया जाए। तो क्या आंसर आप लोगों के आ चुके हैं, 150 टी वन, ठीक है। तो अभी मैंने कहा देखते हैं भाई, तो टी वन कॉस थर्टी सेवन की वैल्यू टी टू से बैलेंस होगी और टी वन साइन थर्टी सेवन की वैल्यू नाइन्टी से बैलेंस होगी। नाइन जी मतलब नाइन्टी, ये T one sine thirty seven ninety से बैलेंस होगा, नाइन जी की वैल्यू टेन। तो sine thirty seven is three upon five is equal to ninety, तो ये कितना आ गया टी वन की वैल्यू, तो तीन से तीन बार डेढ़ सौ न्यूटन। ये आपका सही आंसर है जो मुझे आपने पहले दे दिया था।
सिमिलरली टी टू चाहिए तो इस वाली इक्वेशन में टी वन रख दीजिए, टी वन की वैल्यू 150 है और कॉस 37 की वैल्यू होती है फोर बाई फाइव, तो ये आ गया टी टू। तो फाइव वन ज़ा फाइव थ्री ज़ा, तो एक सौ बीस आ गया है T two. Am I right? क्या 120 आंसर सही है? बिल्कुल सही, आप सभी के आंसर यही हैं। चलिएगा, ये एक आसान सवाल था जिसमें सिर्फ कंपोनेंट करके सॉल्व करना था, ठीक। तो अब थोड़ा सा देखते हैं कि भाई यहाँ पर भी ये कॉन्सेप्ट पर बेस्ड सवाल है, तो मुझे ये बताना है कि भाई यहाँ पर ये जो force exerted by pulley on the ceiling, तो आपको जैसा दिख रहा है कि ये सीलिंग है, इस सीलिंग पर ओरल आंसर दे सकता है कोई अगर तो मज़ा ही आ जाएगा। तो आंसर क्या है, एम जी है या थ्री एम जी है या फोर? मेरा सबसे पहले ऋषभ, दिस टाइम आपका आंसर पहले आया, ठीक है, बढ़िया बात है। तो मुझे अब ये बताओ कि इस रस्सी से इस सीलिंग पर कितना फोर्स आ रहा है। तो इस बार अगर आप क्वेश्चंस को देख रहे होंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये एक स्ट्रिंग जा रही है इस तरह से पुली के ऊपर से होती हुई, और आपको बताना है ये पुली कैसी है। ये आपको पता है रस्सियाँ और पुली जब तक कहा ना जाएं कैसी होंगी, हल्की होंगी। <coughs> तो भाई मेरे को आंसर मिल गया, मिल गया, मिल गया, एब्सोल्युटली करेक्ट। स्तुति, तेजस, सुब्रत, शब्बीर, क्या बात है, ऋषभ, एम जी, अरे ऋषभ इस बार तुमने क्या किया है। तो अभी आपका आंसर सही है सारे लोगों का। आपने कहा यहाँ पर टेंशन अगर टी है तो इसका वेट यहाँ पर एम जी है, और अगर ये इक्विलिब्रियम में है तो टी की वैल्यू किसके बराबर है, एम जी के बराबर। अब यहाँ पर टेंशन आप ऐसे पुली पर जब दिखाओगे तो पुली से दूर को, पुली पर जब दिखाओगे तो पुली से दूर को, और इधर दिखाओगे तो फिर पुली से दूर को, और सीलिंग पर दिखाओगे तो सीलिंग से दूर को, और आपको पता है ये टूटी होने वाला है, तो शायद आपसे टाइपिंग एरर हुई होगी। हाँ हाँ ठीक है, देखो फिर से देखिएगा, ये मास है तो रस्सी इसको ऊपर खींचेगी और वो टेंशन मैंने लिया टी, और इसका वेट नीचे एम जी आएगा। अब अगर ये ब्लॉक इक्विलिब्रियम में है तो जितना फोर्स ऊपर है उतना ही नीचे होगा, तो आप कहोगे टी की वैल्यू किसके बराबर आ जाएगा बेटा, एम जी के बराबर। ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं। ठीक है शब्बीर ध्यान से देखिएगा, आपने किया एकदम T is equal to M G, यहाँ पर आपको एकदम साफ साफ दिख रहा होगा क्योंकि ये इक्विलिब्रियम पर है। अब अगर हम पुली की बात करते हैं, ये वाली पुली की, तो एक रस्सी इधर है, एक रस्सी इधर है, यही रस्सी ऐसे घूम के यहाँ से आई है और एक रस्सी इधर है, तो ये वाली रस्सी इस पुली को इससे दूर खींचेगी, जो भी फोर्स लगेगा वो टी, ये इसको दूर खींचेगी, धक्का नहीं मारेगी, टी। अब ये पुली मासलेस है तो इस पर नेट फोर्स हमेशा होना चाहिए जीरो, है ना। नेट फोर्स हमेशा इस पुली पर होना चाहिए जीरो। तो आप कहोगे अगर टी नीचे टी नीचे और अगर इसका मासलेस है तो ऊपर फोर्स दोनों को बैलेंस करना होगा, तो यहाँ टी तो यहाँ टी तो यहाँ टू टी, और अगर टी की वैल्यू एम जी है तो इस रस्सी ने इस पुली को टू टी से ऊपर खींचा, तो इसको यहाँ से इधर से कि नीचे, इसको नीचे खींचेगी यही रस्सी और टेंशन आएगा टू टी, तो टू टी इज योर आंसर। और आपको पता है कि टी की वैल्यू अगर एम जी है तो आपका आंसर क्या है, आप कहोगे यार बहुत सिंपल सी बात है, टू एम जी, हंड्रेड परसेंट एकदम सही जवाब था। खुशबू ऋषभ राजपूत, जय हिंद। कोई बात नहीं, गलतियां इंसानों से होती हैं, मुझसे भी हो जाती हैं, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अब देखिए ये बहुत फंडामेंटल क्वेश्चन है और सारे लोगों ने इस एटवुड मशीन के एक्सेलरेशन के और टेंशन के फॉर्मूले सबको पता होंगे। इवन दो मैं इसको लाया हूँ, है ना, मैं लेके आया हूँ इसको। तो मैंने कहा इसमें अभी देखो इसको मैं क्यों लेके आया हूँ, क्योंकि ये सबसे बेसिक कॉन्सेप्ट है, सबसे बेसिक मशीन है जो हमें सीखनी होती है। तो अब देखो, अब एक बहुत सिंपल सी बात है कि इसका कंस्ट्रेंट, इसमें आपसे कहा गया कि एम टू ज़्यादा है, तो अगर ये किसी एक्सेलरेशन ए से नीचे जाएगा तो ये एक्सेलरेशन ए से बेटा किधर जाएगा, ऊपर जाएगा। यहाँ तक कोई समस्या नहीं। अब मैंने कहा इसमें माता जी का प्यार पक्का नीचे की तरफ आने वाला है एम वन जी, और इसमें माता जी का प्यार पक्का नीचे की तरफ आने वाला है एम टू जी। ये एक ही रस्सी ऐसे घूम के यहाँ से यहाँ आई है, तो रस्सी एक रस्सी में एक टेंशन मानते हुए मैंने कहा रस्सी इस वाले ब्लॉक को ऊपर खींचेगी, धक्का नहीं मारेगी। इस ये रस्सी इस वाले ब्लॉक को ऊपर खींचेगी, ब्लॉक से दूर को लगेगा। आपने इस पर टेंशन टी दिखा दिया। पर भाई सवाल बहुत ही फंडामेंटल, इतना अच्छी, ठीक है नहीं कोई तुम चिंता की कोई बात नहीं है, यहाँ पर अपन पढ़ाई करने आए हैं, है ना। तो अभी अगर आप यहाँ पर ध्यान से देख रहे होगे तो आपको दिख रहा है कि इस वाले ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन नीचे है, तो इस एक्सेलरेशन की दिशा को आप क्या ले लोगे बेटा, पॉजिटिव ले लोगे, है ना। और इसका इस वाले की जब फोर्स इक्वेशन लिख रहे होगे तो इसका जो भी एक्सेलरेशन होगा उसकी दिशा को पॉजिटिव लोगे। तो जब आप इस ब्लॉक की इक्वेशन लिख रहे हो तो इसका एक्सेलरेशन देखा वो नीचे की तरफ था, उसे आपने ले लिया पॉजिटिव। अब आपने कहा देखो एक्सेलरेशन की दिशा में एक फोर्स है एम टू जी, इसको पॉजिटिव लेंगे, ये अपोजिट है इसको नेगेटिव लेंगे। So you can write minus T, minus में क्यों लेगा, क्योंकि एक्सेलरेशन की दिशा पॉजिटिव ली थी तो ये माइनस हुआ, और एम टू जी नीचे की तरफ आपने लगाया, है ना, तो नेट फोर्स बन गया। दो ही फोर्स हैं इस पर, इस पर एम टू ए नाम का कोई फोर्स नहीं है, है ना, एम टू ए फोर्स नहीं होता, M two A net force के बराबर होगा। तो मैंने कहा यार नेट फोर्स तो ये आ गया भैया, दो ही फोर्स थे तो उनका नेट आ गया, इज इक्वल टू इसका मास इंटू इसका acceleration, you will write M two into A.
एक इक्वेशन आपको इस ब्लॉक के से बन गई। अब हमने कहा जरा इस वाले ब्लॉक को देखो, तो अभी आपने कहा ये ऊपर की दिशा को पॉजिटिव, तो टेंशन को तो प्लस में लेंगे भाई, और इसको माइनस में लेंगे, तो ये टी प्लस का और ये माइनस का एम वन जी है ना। तो इस बार आपने लिखा टी और माइनस का एम वन जी, ये नेट फोर्स बन गया। अब नेट फोर्स बन गया तो net force mass into acceleration से आएगा, है ना। तो नेट फोर्स, हाँ टेंशन वर्क जीरो थ्योरम भी लगा सकते हैं, बिल्कुल सही। तो इज इक्वल टू आप लिख दोगे एम वन इंटू ए, और अब आपको पता है कि अगर आप इसको जोड़ दो तो टी से टी कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पर आपके पास इक्वेशन बन जाएगी M two G minus M one G is equal to M two plus M one into A, ठीक है। तो ए की वैल्यू आपको क्या मिल गई बच्चों, आपको मिल गई M two minus M two G minus M one G divided by M two plus M one. तो ये हमारा आ गया एक्सेलरेशन। अब अगर किसी ने कहा नहीं हमें तो टी भी चाहिए, हमने कहा टी चाहिए तो इसको सॉल्व कर दो, ए की वैल्यू तो पता है आपको। तो जैसे ही आप ए की वैल्यू रखोगे तो टी की वैल्यू आपको क्या मिलने वाली है, टू एम वन एम टू। ये ए की वैल्यू अगर आप किसी भी इक्वेशन में रख दो तो एक टी की वैल्यू आपको मिल जाएगी two M one M two upon M one plus M two times of G. कोई घबराने की बात तो नहीं, पक्का। तो ये आपने टेंशन भी फाइंड कर लिया और एक्सेलरेशन भी फाइंड कर लिया। एक क्वेश्चन लिखना सीखना है भाई, और मैं आपको गारंटीड बोल रहा हूँ कि कितना भी बड़ा सवाल आ जाए, अगर आपको ये लाइन लिखनी आती है तो आप बड़े से बड़े सवाल को उड़ा दोगे। तो ठीक है, मैं आगे बढ़ूंगा। इस बार ये मैंने समझाने के लिए क्वेश्चन लिया था, बहुत ही बढ़िया, two M one M two G upon M one plus M two. Mridul, Khushboo, मेरा फिजिक्स बहुत वीक है, मेरा फिजिक्स भी वीक है, तो चिंता मत कर, मैं बस छोटे छोटे सवाल कर लेता हूँ, और बस मेरी किस्मत अच्छी है कि मैं छोटे सवालों को थोड़ा फास्ट कर लेता हूँ, क्योंकि मुझे, मैंने उनकी खूब प्रैक्टिस की है। अब जब आपके सामने कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम आती है ना, तो उसमें होता क्या है, छोटे छोटे सवाल मिला के एक बड़ा सवाल बनता है। तो जिसको छोटे प्रॉब्लम सॉल्व करने आते होंगे हंड्रेड परसेंट वो बड़े से बड़ा सवाल भी करेगा। और फिर भी मैं इसीलिए मैं बार बार बोलता हूँ कि आप कुछ समझ में नहीं आ रहा है, लो तेरे को समझ में तो आ रहा है, तू तो आंसर दे रही थी, तो अभी तू प्रैक्टिस शुरू कर, छोटे छोटे प्रॉब्लम सॉल्व कर, है ना। अगर तुम आईटी की तैयारी कर रहे हो तो तो मैं एचसीवी के वर्कड आउट एग्जाम्पल लगाने होंगे और उसके बाद एक्सरसाइज लगानी होगी। और अगर NEET की तैयारी कर रही हो तो अगर तुम ईटूस में हो तो ईटूस के मॉडल लगा सकती हो, नहीं तो तुम किसी भी अच्छी कोचिंग के मॉड्यूल ले लो और उनके जैसे अगर तुम, मैं नाम नहीं ले पाऊंगा, नहीं तो मैं तुझे अच्छे से सजेस्ट करता, लेकिन कोशिश करना कि अगर आप किसी के भी मॉड्यूल लो तो उसकी एक्सरसाइज सॉल्व करना, ठीक है। तो अगर NEET की तैयारी कर रहे हो तो ठीक है जी, चलिएगा। अब ये फिर से सवाल आपके सामने आ गया है, find acceleration of M one and M two, ठीक है। तो देखेंगे क्या होने वाला है। मैंने कहा मान लीजिए कि अब ये तो इसको तो कर दिया गया है फिक्स्ड, ठीक है, और मुझे लगता है बहुत सारे लोग डायरेक्ट आंसर भी दे सकते हैं, और इस बार मैं आपको डायरेक्ट आंसर देना सिखाऊंगा, है ना। और मैंने आपसे कहा है एक्सेलरेशन बताना। अब देखिए पिछले सवाल में मैं अगर चाहता तो आपको इसका डायरेक्ट आंसर बताता, और मैं डायरेक्ट आंसर आपको बता देता हूँ, ध्यान से देखिएगा आप। अब डायरेक्ट आंसर आप कैसे लिखेंगे, और मैं इसको आपको फ्रिक्शन में भी दिखाऊंगा कि आप कैसे सिंगल लाइनर आंसर देने वाले हैं। आपने कहा ये मान लीजिए थ्री किलोग्राम का ब्लॉक है और ये मान लीजिए टू किलोग्राम का ब्लॉक है, ठीक है। अब मैंने कहा ये यहाँ पर फिक्स्ड कर रखा है भाई, तो अभी किसी ने मुझसे कहा कि यार एक्सेलरेशन बताओ, तो मैं कहूँगा यार इसका नीचे जितना होगा इसका एक्सेलरेशन ऊपर उतना ही होगा। मैं ऐसे सोचता हूँ, कभी-कभी मेरे मन में ख्याल आता है कि अगर ये भी तीन किलो का होता, ये भी तीन किलो का होता, तीन किलो तीन किलो, अगर ये भी तीन किलो ये भी तीन किलो, तो कोई नीचे नहीं जाता, कोई ऊपर नहीं जाता। क्या बात है, है ना। तो अगर ये भी तीन का होता, ये भी तीन का होता, तो ना तो ये नीचे जाता ना ये नीचे जाता, अगर ये तीन का होता। लेकिन अब मुझे पता है कि ये तीन का है लेकिन वो दो का है, तो इन दोनों के एम जी में अंतर है, इन दोनों के एम जी में अंतर है, ये अंतर ही है जो इसे चलाएगा, है ना। तो चलाएगा कौन, तो आप कहोगे इनका डिफरेंस। तो जो एक्सेलरेशन जब आप लिखते हो, तो मैं एक कॉन्सेप्ट बहुत डिटेल में बाद में बताता हूं, वो है driving force upon driven masses, upon driven masses. ये मैं फ्रिक्शन के साथ लेके बताता हूं, तो वहां पर काफी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन में आप सीधे सीधे जवाब देते हो। तो अभी मैंने कहा ड्राइविंग फोर्स, मैंने कहा अगर ये थ्री जी होता, ये भी थ्री जी होता तो कोई नहीं चलता भाई, लेकिन अब ये थ्री जी और ये टू जी है तो इन दोनों का डिफरेंस चलाएगा। तो जो ड्राइविंग फोर्स हो गया वो हो गया three G minus two G, और चलेंगे कौन कौन, उनको नीचे बिठा दो, जो चल रहे हैं उन्हें नीचे बिठा दो, तो आपका एक्सेलरेशन इमीडिएटली आपको मिल जाएगा जी बाई फाइव, ठीक है। अब सेम सिचुएशन आ गई यहां पर, बिल्कुल सही ऋषभ, ड्राइविंग ड्रिवन हाँ driving force upon driven mass. तो मैंने कहा देखिएगा अब यहां पर इसका एम वन जी का एक कंपोनेंट आएगा और वो आएगा M one G sine theta, और यहां पर आएगा एम टू जी, क्लियर। अब हमने कहा भाई साहब ये चलेगा कि नहीं चलेगा, अगर चलेगा तो क्यों चलेगा। तो मैंने कहा देखो अगर ये M one G sine theta ज्यादा हुआ और ये एम टू जी कम हुआ, मैंने कहा case one M one G sine theta is greater than M two G, तो क्या होगा। तो आप कहोगे यार अगर ये ज्यादा है और ये ये कम, ये ज़्यादा, यहाँ ज़्यादा, यहाँ कम, तो ये नीचे और ये ऊपर। क्लियर? इसमें कोई शक की बात तो नहीं? हाँ, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया। तो अभी अब लेकिन अगर मैंने कहा अगर भाई अगर भाई अगर भाई अगर भाई अगर ऐसा हो गया कि M one G sine theta M two G के बराबर हो गया, तब आप कहोगे ए की वैल्यू क्या आने वाली है? जीरो, क्योंकि चलाने वाला ही नहीं है कोई, है ना। तो अभी मैंने कहा तीसरी सिचुएशन क्या हो सकती है कि M one G sine theta की वैल्यू हो कम और एम टू जी की वैल्यू हो ज्यादा, और अगर ऐसा हो गया कि ये एम टू जी ज्यादा रहा और ये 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 थोड़ा कम पड़ गया, तो ये ज्यादा है तो ये नीचे खींच लेगा, इसका एक्सेलरेशन अगर इधर होगा, इसका एक्सेलरेशन इधर होगा, और मैं डायरेक्ट लिखूंगा, इस केस के लिए आंसर लिख रहा हूं कि M two G minus M one G sine theta, ये हो गया ड्राइविंग फोर्स, और मैं ड्रिवन मास से डिवाइड करूंगा M two plus M one, चलेगा कौन कौन, एम वन एम टू दोनों, तो एक्सेलरेशन की वैल्यू हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगी। ठीक है भाई, चलो अब हम चलेंगे थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, इस बार सिचुएशन को थोड़ा और देखते हैं कि क्या है। तो इस बार सिचुएशन कुछ अजीब सी आ गई है भाई साहब। सरफेस यहाँ पर स्मूथ दिया गया है, ये टू एम मास है और ये मास एम है। मैंने कहा था कि मैं थोड़ा सा एडवांस की तरफ ले चलूंगा आपको, तो अब हम धीरे धीरे उस ओर बढ़ चले हैं। आपको एक ब्लॉक दिख रहा होगा ए, एक दूसरा ब्लॉक दिख रहा होगा बी, यहाँ पर पुली लगी हुई है, यहाँ पर बड़ी अजीबोगरीब रस्सियाँ हैं, इन रस्सियों को ज़रा ध्यान से देखिएगा। जो रस्सी है जो इनको बांधे हुए है वो ये रस्सी है, दिख रही है? हाँ, यही रस्सी है वो जो इनके बीच में एक कंस्ट्रेंट बनाए हुए है, एक संबंध बनाए हुए। तो अभी मैंने कहा ये रस्सी को पहचान लो, ये यहाँ जाके किसी सपोर्ट से लगी हुई है। मैंने कहा भाई अगर मान लीजिए इसका एक्सेलरेशन आपने ले रखा है ए वन और इसका एक्सेलरेशन आपने ले रखा है ए टू, तो क्या आप ए वन ए टू में रिलेशन बता पाएंगे? तो पंद्रह सेकंड का समय मिलेगा। ऋषभ राय ई हो पाई, बिल्कुल सही जवाब। हम्म, तो जल्दी से बताना है। तो अभी मुझे ए वन और ए टू का मुझे रिलेशन चाहिए। तो आपको पता है कि मैंने कंस्ट्रेंट में ऐसे बहुत अच्छे अच्छे सवाल कराए थे, तो आप इसमें बहुत आसानी से बताओगे। आपको मैंने एक कॉन्सेप्ट बताया होगा कि सिग्मा, आपको पता है कि सिग्मा टी डॉट ए का जो कॉन्सेप्ट है इसको हम ज़ीरो करेंगे अगर, this is based on virtual work, लेकिन ये आप कंस्ट्रेंट के लिए फ़िलहाल यूज़ करेंगे बेस्ड ऑन वर्चुअल वर्क।
ये कंस्ट्रेंट वाले चैप्टर में बात हुई थी, हम फिर से बात करेंगे कभी आपसे, फिलहाल हम इसको लगाने वाले हैं, देखिएगा ध्यान से। अब तो मैंने कहा भाई यहाँ पर अच्छा अच्छा यहाँ पर इस तरह की कोई व्यवस्था नहीं है। तो मैंने कहा अच्छा यहाँ पर अगर मान लीजिए कि यहाँ पर टेंशन आपने ले लिया टी के बराबर, तो ये टी ये टी, तो यहाँ पर टेंशन फोर्स इसको खींचेगा और वो कितना आएगा two T. A one A two में रिलेशन मेरे पास आ चुका है, A one two A two, अच्छा A one plus two A two या ए वन बराबर two A two, A one बराबर two A two I think वो लिख रहे हैं आप लोग, एब्सोल्युटली करेक्ट। तेजस, शिरीन, ऋषभ बिल्कुल सही, हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो मैंने कहा इसमें टेंशन ऊपर है और एक्सेलरेशन नीचे है, तो आपकी जो इक्वेशन यहाँ पर बनने वाली है वो यहाँ पर आप लिखोगे माइनस टी ए वन, एक वेक्टर ऊपर है दूसरा वेक्टर नीचे है, तो एंगल 180 है, तो डॉट प्रोडक्ट जब आप करोगे तो अपोजिट वाले के लिए माइनस आएगा क्योंकि कॉस 180 की वैल्यू माइनस वन। यहाँ पर ये दोनों सेम दिशा में है, तो यहाँ पर आप लिखोगे टू टी ए टू और ये क्या होने वाला है बेटा, ये होने वाला है जीरो, क्योंकि मैंने आपको बताया कि आपको ये कॉन्सेप्ट यूज करना है। अब आपने कहा टी से टी हो जाएगा कैंसिल, तो आपके पास ए वन और ए टू में एक रिलेशन आ गया है। वो रिलेशन क्या है, आपके पास रिलेशन आ गया A one is equal to two A two. अब द गेम इज कि मुझे इसको बहुत जल्दी से करना है, मुझे, मुझे ए वन और ए टू दोनों फाइंड कर सकता हूं मैं, हालांकि मुझसे ए टू पूछा गया है। तो अगर आप थोड़ा सतर्क रह के सवाल करते हैं तो आप कहेंगे देखो जब एम वाले ब्लॉक को, इस वाले ब्लॉक को देखोगे नीचे लगेगा एम जी, कोई शक नहीं है इसमें, ऊपर लगेगा टेंशन, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ एक्सेलरेशन ए वन, यहाँ तक की सारी बातें क्लियर। अब आपको अपने दिमाग को थोड़ा जोर डाल के सवाल को करना चाहिए। आप ये लाइन लिखोगे, अगली लाइन ये वाली दिशा पॉजिटिव, आप लिखोगे एम जी, नीचे की तरफ का फोर्स पॉजिटिव क्योंकि एक्सेलरेशन की दिशा पॉजिटिव, ऊपर माइनस टी क्योंकि ये अपोजिट है, तो ये हो गया net force is equal to M A one. और अगर आप थोड़ा तेज हैं तो आप यहाँ से ए वन की वैल्यू डायरेक्ट मन में लिखेंगे और मन का कोई जवाब नहीं है तो आप एक लिखेंगे M one M G minus T upon M और ए वन की वैल्यू यहाँ रख देंगे, यहाँ रख देंगे। और ये लाइनें लिखने की ज़रूरत आपको जल्दी ही नहीं पड़ेगी अगर आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो। तो आप एक क्वेश्चन बनाएंगे M G minus T divided by M is equal to two. अब ए टू लिखने की बात आई तो मैंने कहा इस दिशा में एक ही फोर्स है टू टी और एक्सेलरेशन है ए टू, तो force mass acceleration two T बराबर two M A two, two T is equal to net force mass acceleration. तो आपके अगले ब्लॉक की इक्वेशन में आप खट से लिखेंगे कि फोर्स लग रहा था टू टी, एक्सेलरेशन लिया गया था ए टू, और आपका मास था टू एम, तो आपकी इक्वेशन बनेगी two T is equal to two M A two, और आप ए टू की खड़ाक से वैल्यू बताने वाले हैं मुझे। और आप तो मेरा लॉजिक समझना कि आपको क्वेश्चन में फालतू इक्वेशन बना के टहलना नहीं है। तो आप यहाँ पर ए टू की वैल्यू फट से ओरल रखेंगे। यहाँ आपको ये लाइन लिखने के बाद इसको देखते ही ए वन की वैल्यू यहाँ रखनी है, ए टू की वैल्यू यहाँ से डायरेक्ट लिखनी है। डायरेक्ट लिखने की आदत डालोगे तो आपको पता है फोर्स को मास से डिवाइड करेंगे भाई, और ये क्या बनने वाला है यार, two T by two M, मतलब अब आपके पास इक्वेशन आ चुकी है। इस इक्वेशन को अगर आप सॉल्व करते हैं, देखिए टू से टू कैंसिल हो गया होगा, आपको दिख गया होगा, और आपको इस भी इक्वेशन, इस इक्वेशन को भी ओरल ही सॉल्व करना है। तो ये कितना आ गया भाई, टू टी बाई एम। तो आपको टी की वैल्यू दिख रही होगी, और टी की वैल्यू क्या दिखी, तो थ्री टी बराबर एम जी, तो टी की वैल्यू यहाँ पर टी उधर गया, थ्री टी बराबर एम जी, तो टी बराबर एम जी बाई थ्री। टी की वैल्यू जैसे ही यहाँ रखेंगे आपको मिलेगा ए वन, जैसे ही यहाँ रखेंगे आपको मिलेगा ए टू। मुझसे पूछा गया था ए टू, मैंने कहा ए टू यही तो है जो गोले में है। तो मैंने क्या किया, मैंने लिखा it is two T by two M, और मैंने कहा टू तो कैंसिल हो गया था, क्यों लेके जा रहे हो, और ये ए टू मेरा, मैंने कहा मेरे ए टू आ जाओ, मेरा ए टू आ रहा है, M G by three M, M से गया एम, द आंसर इज बिल्कुल सही जवाब। हम्म, तो ऋषभ आपका आंसर सही है, गौरव का तो जवाब ही नहीं है भाई साहब, ये तो अब एपी बन चुके हैं, है ना, एपी का मतलब आंध्र प्रदेश भी होता है, है ना, ओपी से एपी हो गए, क्या बात है। तो सर ये लाइव कितने बजे तक चलेगा? बस थोड़ी देर और, क्या समय ज़्यादा ले लिया मैंने, बस थोड़ी सी देर और, एक सवाल और है मेरे पास, इसके बाद मैं आपको मुक्ति दूंगा, है ना भाई, क्योंकि आप लोगों के पास क्लासेस के बाद बहुत कम समय बचता होगा। तो आप देखिएगा ये मास है एम वन फोर किलोग्राम, ये एम टू है वन किलोग्राम, यहाँ पर एक फोर्स लगाया थ्री थर्टी टी। ओ ओ ओ, ओ सवाल क्या है, यहां से फोर्स लगाया जा रहा है और ये फोर्स वेरिएबल है, और फोर्स कितना है thirty T, T is time in second. T क्या है, टी क्या है, T is time in second. Question क्या है, फाइंड एक्सिलरेशन, ओ, ओ दो बार लिख दिया मैंने, कोई बात नहीं, of one kilogram block when when four kilo kilogram block is just lifting up. ये आखिरी सवाल है और सारे लोगों को धड़ धड़ आंसर देना। लिफ्टिंग अप, ठीक है, क्या बताना है? M1 का मास दिया है, M2 का मास दिया है, दोनों के मास दिए गए हैं, M1 4 kilogram, M2 1 kilogram, और हमसे पूछा गया है कि find acceleration of 1 kilogram when 4 kilogram का ब्लॉक लिफ्ट अप हो रहा है। ठीक है, अरे क्या बात है यार, बिल्कुल हाँ दो सेकंड, दो है, हाँ ठीक है, क्या बात है तेजस, बहुत ही शानदार, ये तो बहुत जल्दी जल्दी आंसर दिए जा रहे हैं, बहुत ही बढ़िया। एपी और जीपी दोनों कर दिए तुमने यार। क्वेश्चन गलत था पहले, हाँ क्वेश्चन मैंने पूरा नहीं लिख, वो आया नहीं मेरे ख्याल से, मैं इसको पैड पर लिख के यहाँ लाता हूँ ना तो उस पर आया नहीं होगा वो कुछ जो भी रहा हो। खैर तो देखेंगे ध्यान से। अभी हमारे पास ये सिचुएशन है, तो मैंने कहा यार अभी यहाँ पर बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बहुत ही प्यारा सा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बहुत ध्यान से देखना। पहला बात तो यही उठेगी कि भाई साहब उठेगा कौन, है ना, बात तो पहले ये उठेगी कि उठेगा कौन। तो मैंने कहा उठेगा कौन ये डिसाइड करेगा कि उठाएगा कौन। तो मैंने कहा ये टी है, तो यहाँ पर भी रस्सी में टेंशन, एक ही रस्सी है, ध्यान से देखिएगा, ये टी है। तो मैंने कहा भाई साहब एक बहुत सीधी सी बात है कि जो three T massless pulley net force zero, three T नीचे ऊपर थर्टी टी, थ्री टी नीचे ऊपर thirty T, massless pulley net force zero, तो three T is equal to लिखोगे थर्टी टी, तो टी की वैल्यू आ जाएगी टेन टी, इसमें कोई शक नहीं मेरे को। मैंने कहा यार इस वाले ब्लॉक पर यहाँ टी यहाँ टी, तो यहाँ पर इसको उठाने वाला फोर्स होगा two T two T two T two T two T, तो ये हो जाएगा twenty T, T is time. इसको उठाने वाला फोर्स होगा टी टी टेन टी, है ना। तो इसका वेट कितना था बेटा, तो अब मैंने कहा अब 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 ठहरो, अब ठहरो, अब थोड़ा सफाई पर आओ, है ना। तो अब मैंने कहा जरा देखो, ये एम वन था, जमीन पर रखा हुआ था, इसका वेट है फोर जी, यहाँ पर फोर्स लग रहा है ट्वेंटी टी, ठीक है। और ये था आपके पास एम टू, इसका मास था वन किलोग्राम। मैंने कहा तुम भी आ जाओ, तुम कहाँ इधर उधर घूम रहे हो। तो ये इस पर वेट लग रहा होगा वन जी के बराबर, यहाँ फोर्स लग रहा था टेन टी, इसमें मुझे कोई शक नहीं है। ये ज़मीन पर रखा हुआ था, ये भी ज़मीन पर रखा हुआ था। क्लियर? तो आंसर मेरे ख्याल से आप सभी लोगों ने दे रखा है। तेजस आपका आंसर मुझे पूरी आशा लग रही है कि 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 दो दो बीस बीस माइनस दस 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 बटे एक बीस माइनस दस इज दस। मुझे थोड़ा गड़बड़ लग रहा है। दो दो आपने क्या दिया, एक्सेलरेशन पूछा है मैंने इसका, ये ध्यान रखना है ना। तो मैंने कहा अच्छा ये कब लिफ्ट होगा, ये कब लिफ्ट होगा, जब आप कहोगे जब ये वाला फोर्स इसके वेट के बराबर होगा। अरे इसको उठाने वाला अगर इसके वेट के बराबर नहीं है तो उठाएगा कैसे? तो मैंने कहा इसके लिफ्टिंग टाइम की अगर बात करें, है ना, इसके लिफ्टिंग टाइम, तो इसके लिफ्टिंग टाइम की अगर बात करोगे तो आप कहोगे जिस समय ये उठ रहा होगा उस समय ये फोर्स निश्चित रूप से इस वेट इसके बराबर होगा। तो आपकी इक्वेशन क्या बनने वाली है? आप कहोगे यार ट्वेंटी टी जो फोर्स था ऊपर की तरफ वो फोर्टी फोर जी मतलब फोर्टी के बराबर होगा, तो दो सेकंड पर तो ये उठेगा। ये लेकिन मैंने पूछा नहीं, ये मैंने नहीं पूछा। मैंने क्या पूछा, find acceleration of one kilogram. अगर आप ये निकाल चुके हो तो आपने पक्का सही किया है और आप ये भी बता दोगे जो मैं पूछ रहा हूं कि find acceleration of one kilogram when four kilogram block is just lifting up, है ना। आप समझ गए ना, आपने आंसर जो जिन्होंने भी दो आंसर दिया है वो मेरे ख्याल से वो मुझे समय बताए हैं, और मैंने लेकिन पूछा क्या है, फाइंड एक्सेलरेशन, ये एकदम सही था आपका। अब लेकिन अब आप सोचो कि t is equal to दो सेकंड पर यहां पर फोर्स कितना लग रहा है, तो दो रखोगे तो ये बीस न्यूटन आया, और नीचे कितना है आप कहोगे तो टेन न्यूटन है। इसका मतलब ये है कि ये फोर्स, अ, इसको एक सेकंड पर ही उठा चुका था, और अब बात हो रही दो सेकंड की, तो इसका मतलब है ये एक सेकंड से ऊपर उठ रहा है लगातार, है ना, क्योंकि t is equal to one second जब आपने लिया तो ये टेन बना, टेन को बैलेंस करके उठा लेगा। लेकिन t जब दो हो गया, इस मोमेंट की आपने मुझसे बात की, तो यहां फोर्स कितना आया, बीस न्यूटन। बिल्कुल सही गौरव, गौरव झा, एब्सोल्युटली करेक्ट। तो भाई साहब हमने कहा ये उठे हुए इसको बहुत देर हो चुकी है, क्योंकि ऊपर का फोर्स बहुत ज्यादा हो चुका है नीचे के फोर्स से, पहले ही उठ चुका है, तो जमीन नहीं है अब यहां पर, तो अभी ये ब्लॉक पहले ही उठ चुका है। इस मूवमेंट पर ऊपर की तरफ फोर्स 20 न्यूटन, नीचे की तरफ फोर्स 10 न्यूटन एम जी। एक्सेलरेशन कैसे बताऊं, मास दिया गया एक किलोग्राम, तो एक्सेलरेशन सारे लोगों ने बताया मुझे वो कितना आ रहा है, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। आपने कहा ये वाले डायरेक्शन को पॉजिटिव लेंगे, ऊपर का फोर्स प्लस में लिखेंगे, है ना, और नीचे के फोर्स को, ऊपर के फोर्स को प्लस में लिखेंगे, क्योंकि एक्सेलरेशन इधर प्लस में ले रहे हैं, नीचे वाले को माइनस में लिखोगे। नेट फोर्स बन चुका है, इज इक्वल टू लगाओगे, एम उठाओगे, ए लिखोगे, और आप ए की वैल्यू बता दोगे 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर अपवर्ड। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया, आप सभी लोगों ने बहुत ही अच्छे से सारे जवाब दिए और मैं आशा करता हूं कि आपको कुछ फ़ायदा हुआ होगा यहाँ पर। हालांकि नेक्स्ट टाइम मैं जब आपके सामने आऊँगा, I hope कि मैं अभी NLM का एक दो सेशन शायद और लूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि कुछ वेज वाले रिलेटेड सवाल और जो ब्लॉक के साथ, वेज के साथ, जो रिलेटिव मोशन के साथ जो क्वेश्चन होते हैं, धन्यवाद ऋषभ, वो सवाल भी आप तक पहुंचना चाहिए। तो हम लोग जल्दी मिलेंगे अगले सेशन पर और हमारी ये सीरीज़ कंटिन्यू रहेगी। आपको बेसिक कॉन्सेप्ट्स पर अच्छी अच्छी चीज़ें सिखाई जाएंगी, बताई जाएंगी। टी सी एस टू में कब से आएंगे आप, जल्दी आ जाऊंगा, चिंता मत करो। ठीक है भाई, bye everybody, good night, see you, welcome, love you.